नमस्कार में हनुषका बिहारी नीज में आपका स्वागत है आज शाम तक की खबरों को जाने से पहले एक नजार डालते हैं आप तक की सूर्ख्यों पर पीस जिलों के रहयतों के लिए है भूमी सर्वे से जुरी बड़ी खबर अब नई व्यवस्ता की तहत वित रहत शुक्षकों को मिलेंगे अनुदान परदर अगस्त से चलेगी पटना और जैनगर के बीच इंटर सिटी एक्सप्रेस चिराक पासवान की मांग को AIMIM की विधाय को कमिला समर्थन नाज में हर दिन करीब 17 सेंटिमीटर की उचाई से बढ़ रही है गंगा तो आईए अब जाते हैं खबरे विस्तार से अब नई व्यवस्ता की तहत वित रहत सिक्षकों को मिलेंगे अनुदान ब्यार सरकार अपनी सिस्टम को पारदर सी बिनाने के लिए अब नई व्यवस्ता की तहत वित रहत हाई स्कुलों और कॉलेजों के शिक्षक वक्रमचारियों को अनुदान देगी शिक्षा मंत्री ने इन्हें अनुदान की राशी देने के लिए सीधे ऐसे शिक्षकों के बैंक खाते में डीबीटी के माध्यम से देने का फैसला किया है इस ववस्ता को जल्द ही सरकार लागू करने की तयारी कर रही है इसके लिए एक सॉफ्ट वेयर तयार हो रहा है बताते चले कि वित रहित सिक्षक और कमचारी जब तक अपने पिछले अनुदान की राशी का उपयोगिता प्रमान पत्र जमा नहीं करते तब तक अगली राशी उन्हें नहीं मिलेगी ऐसे भी सरकार की पास भी अनुदान का हिसाब किताब बना रहेगा बताते चले कि सरकार द्वारा वित रहित स्कूल कॉलिज के रिजल्ट के आधार पर अनुदान मिलते हैं वकीलों की समस्या पर बने डॉक्यमेंटरी का पटना हाई कोर्ट में हुआ प्रसारन कोरोना और लॉक्डाउन की परिस्थितियों से उत्पन आर्थिक गरीबी के शुकार वकील और उनके साथ काम करने वाले वेविन कमचारी भी हुए पटना हाई कोर्ट सहित राज के अलग-अलग जुला अधालतों से जुरे वकील, मुवक्किल, कोर्ट केंपस में रोजगार करने वारे लोग की स्थितियों का जाजा लेकर जैन जुआर फाउंडिशन की तरब से एक डॉक्यमेंटरी बनाएगी जिसे बीते दिन पटना हा कोर्ट में प्रसारित किया गया, इसके जड़िये कोर्ट से जुड़े हरवर के लोगों की समस्या को सब के सामने रखा गया, इसके प्रसारन को विहार बार काउंसिल के सदस्यों ने भी सराहा और ऐसे मुद्वे को पहली वार उठाय जाने की बात कही, इसके साथ ही बार का जलस्तर 14 से लेकर 17 संटीमीटर तक बढ़ रहा है हालत ये बन चुके है कि पटना से गायगार तक बने 17 स्लूइस गेट को बंद कर दिया गया है और संप हाउस की जडिये शहर में गुश्चों के पानी को वापस गंगा में डाला जा रहा है बेते दिन दिगा और गांधी घा के पास बालू की बोरे रखे गए है साथ ही NDRF और SDRF टीमों को अलर्ट पर रखा गया है इट भटे के लिए बिना अजाजत खुदाई करने पर हाई कोड ने बेजा लोटिस बीते दिन पटना हाई कोड ने केंद्र परियावरन विभाग से बिना इजाजत लिये ही राज इट भटों को डेर मीतर तक मिटी खुदाई करने के लिए बिहार सरकार द्वारा इजाजत दिये जाने के एक याचिका पर सुनवाई की इस जनहित याचिका में कहा गया था कि राजसरकार के उस अधिसूचना को रद कर दिया जाए जिसमें इट भटों के लिए विशेस म मामले में सुनवाई करते हुए हाई कोट ने केंद्रे वन वपड़्यावरन विभाग तथ राजी खरन वभूतत्वे विभाग को नोटीस जारी किया इसके साथ ही वियाराजी प्रदुशन नियंतरन बोड को भी नोटीस जारी कर जवाब मांगा गया है 15 अगस्त चलेगी पटना और जयनगर की बीच इंटर सिटी एक्सप्रेस पुर्माद डेल ने यादरे सुविदा के लिए 05549-05550 पटना जयनगर पटना इंटर सिटी एक्सप्रेस स्पेसल च्रेन को 15 अगस्त से फिर से चलाने का फैसला किया है यादरे स्पेसल ट्रेन 15 अगस्त के दिन जयनगर से सुबह पाच बचकर 25 मिनट पर खुलेगी और शनिवार को छोड़कर सब्तार के बाकी सबी दिनों में दो पहर देर बजे पटना जंक्सन पहुंचेंगी वहीं बाफसी में ट्रेन संक्या 05550 पटना जयनगर इंटर सिटी एकस्प्रेस स्पेशल ट्रेन शनिवार के अलावा सब्ता की शेस सभी दिनों में पटना से श्याम 3 बचकर 25 मिनट पर प्रस्थान कर रात के 9 बचकर 40 मिनट पर जयनगर स्टेशन पहुंचेगी इस दोरान ट्रेन अप एवं डाउन दिसा में मदुबनी, सकरी, दर्भंगा, समस्तिपूर, मुजबपरपूर, भगवानपूर, हाजीपूर, पाटली पुत्र स्टेशन उपर रुखेगी चिरागपासवान की मांग को AIMIM की विधायकों का मिला समर्थन जमुई सांसा चिरागपासवान बरेही बिहार में अपने ही दल और परिवार में अलग थलग पर गया है मगर उन्हें बाहरी सपोर्ट मिलना भी जारी है इस बाबत उन्हें ओवैसी की पार्टी के विधायकों का समर्थन मिला है यह समर्थन चिराग की एक मांग पर मिला है जिसमें लोचपासांसाच चिरागपासवान पूर्निया जिले से हवाई सेभा शुरू करने की मांग की है इस मांग पर भिहार में AIMIM के अमोर सीट से विधायक अक्तरूल इमान ने भी समर्थन किया है गोल्ड मेटल विजिता नीरज अपने बिहारी दोस्त की मदद के लिए आए थे आगे टोकियो अलम्पिक में सुरंड बदक जीतने वाले नीरज चोपरा आज सब की दिलों पर राज कर रहे हैं इस बीच अब नीरज की नेक दिली होने की एक कहानी उनके बिहारी दोस्त ने साजह की है 2015 में नेस्नल चेंपियंट सिप में नीरज की साथ खेलने वाले जमूई के आशुतोस ने बताया की नीरत चोपरा की ही अपील पर जमुई के सुदामा की मदद सोनु सुदने की दरसल विहार की सुदामा यादव जो जैवलिन त्रो की खिलारी है उनकी मदद के रिए एक बार नीरत चोपरा ने सोनु सुद से अपील की थी इसके बाद जानकारी विलने के पड़ सोनु सुदने बिहार की जमुई के रहने वाले बाला फेक खिलारी सुदामा यादव को मदद पहुशाई थी। दानापूर से बीटा एरपोर्ट पर एलिवेटेट सरक पर सफर करना होगा बेहद महगा। राजसरकार और केंदर सरकार के बीच अब तक दानापूर से बीटा एरपोर्ट तक 17 किलुमीटर एलिवेटेट सरक बनाने के मामने में पेच फसा हुआ है। इस प्रोजेक्ट को एनच एयाई की तरफ से अनावश्यक बता जा रहा है। अगर इस एलिवेटेट सरक का निर्बान हो जाता है तो मातर 17 किलुमीटर का सफर करने के लिए लोगों को आने और जाने में 500 रुपे टोल टैक्स बढ़ने होंगे। ऐसे में लोग पुराने नीचे सरक से ही यात्रा करना पसंद करेंगे। इसलिए एनच एयाई पुराने एलाइनमेंट पर ही सरक को बनाने को अच्छा बता रही है। पुरी दिस्तावेज ऑनलाइन जमा कर सकते हैं। इसके लिए बू अविलेक और परिमाप निदेशाले ने अपने वेबसाइट sttpsdlrs.bihar.gov.in में रैयत द्वारा धारित भूमी की स्वगोशना नाम से एक अलग लिंक दे दिया गया है। इस लिंक पर जमीन का ब्योरा क पर और वर्शावली को अपलोड किया जा सकता है। जमीन के ब्योरा के लिए प्रपत्र दो है। इसके तहट अब रैयत अपनी जमीन का रखबा और खाता खेसरा की जानकारी इसी लिंक पर अपलोड करेंगे। इस ऑनलाइन सुविदा से बिहार से बाहर रह रहे रैयत को स चुक्रवाति परिसंचरन के प्रभाव से अगले चार दिनों तक राज के कई हिस्सों में मेग गर्जन के साथ मध्यम भारी बारिश का पूर्वानुमान किया गया है। दंड लगाया। दरसल आदेश के मताबिक सभी दलों को पिसले विधानसबा चुराव की दौरान नॉमिनिशन के 48 गंटे पहले या फिर उमिद्वारों की गोशना की दो सब्ताह पहले अपनी कैंडिडेट की पूरी जानकारी उप्लवद करवानी थी जिसे बिहार की किसी अविक्षा की जरूरत है। जिसकी शुकायत सामने आने पर CBI ने साल 2019 में जाल साजी धोकाधरी का मामना दर्श कर अपनी जाच को शुरू कर दिया था। इसके तरह PMCH और NMCH में एक एक क्रायोजेनिक और आठ पी ऐसे ऑक्सेजन जनरेशन प्लांट का उठगाटन किया गया। तो बही IG IMS में कैंसर मरीजों के लिए 120 बेड की नई भवन का लोकारबन किया गया। यहाँ जाच से लेकर सरजरी तक की सुविधा मिलेगी इसके साथ ही। जानकारी की मताबिक ग्रामीनों ने दो दिन पहले ही तालाब में एक तुइंदुए को पानी पीते देखा था जिसके बाद से ग्रामीन अपने अपने घरों में कैद हो गया है। आरंके वन विभाग को सुचना मिलने के बाद टीम रेस्क्यू के लिए कैम्प कर रही है। अपने जवाब हमें कमंट सेक्षन में कमंट करके जरूर बताया और बिहारी नियूस के साथ तब तक के लिए नमस्कार।